अस्सलाम वालेकुम भाई भाई ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਦੋ ਬੱਕਰੀਆਂ ਨੇ, ਇੱਕ ਬੱਕਰਾ ਇੱਕ ਬੱਕਰੀ ਬੀਤਲ ਹੈ ਤੇ ਜੋੜਾ ਰਾਜਨਪੁਰ ਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਾਉਂਦਾ ਵਾਂ ਸੁਬਾਹ ਤੂੜੀ, ਚੋਕਰ ਤੇ ਦਲੀਆ ਉਹਦਾ ਕਣਕ ਦਾ ਤੇ ਮਕਈ ਦਾ ਦਲੀਆ। ਦਸ ਕਿਲੋ ਮਕਈ ਦਾ ਦਲੀਆ ਲਾਇਆ ਲਿਆਂਦਾ ਤੇ ਦਸ ਕਿਲੋ ਕਣਕ ਦਾ ਦਲੀਆ, ਕਣਕ ਸਾਡੇ ਘਰ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਪਾਈਦਾ ਜੇ ਤੇ ਸੁਬਾਹ ਸ਼ਾਮ ਤੇ ਦੁਪਹਿਰ ਨੂੰ ਸ਼ਟਾਲਾ ਪਾਈਦਾ ਜੇ ਤੇ ਜਾਨਵਰ ਮੇਰੇ ਕਮਜ਼ੋਰ ਨੇ। ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਭਾਈ ਕੋਲ ਮਸ਼ਵਰਾ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਵੱਡੇ ਭਾਈ ਨੇ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਦਾ ਜਾਨਵਰਾਂ ਦਾ ਸ਼ੌਕ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਬਿਹਤਰ ਪਤਾ ਹੋਏਗਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਾਨਵਰਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ। ਤੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਵੀ ਭੇਜਣਾ ਵਾ ਜਾਨਵਰਾਂ ਦੀ।
अस्सलाम वालेकुम भाई। अच्छा भाई देखें, ये जो आप खुराक दे रहे हैं ना यार, ये बकरियों की खुराक नहीं है, ठीक है। आप देखें शटाला डालते हैं ना, आप शटाला ही डालें, आपने लगाया हुआ है, आपके पास वो घर का है, तो उसके बराबर तो कोई चीज़ आपका मुकाबला नहीं कर सकती। कोई भी चीज़ आप बाज़ार से लेके डालेंगे वो आपको महंगी पड़ेगी। तो बस आपने सिर्फ थोड़ा सा ना, आप हमारी मान के ना थोड़ा सा इनको इसका तरीका चेंज कर लें, ठीक है। आप डालें शटाला ही, हम आपको ये नहीं कहते कि आप शटाला ना डालें, आपने ज़रूरी लूसर डालना है, ऐसी बात नहीं है। आप अपना जो शटाला है ना, इसको आप काटाई करके इसको धूप में रखें। देखें आजकल धूपें अच्छी लगने लग गई हैं, अभी तो बारिश है, एक दो दिन चार दिन ये मौसम क्लियर होता है, धूप लगेगी, उसको शटाले को काटे, उसको धूप में रख के उसको खुश्क करें। जब उसका पानी बिल्कुल खुश्क हो जाए, सूख जाए वो, तो उसको उठा के कमरे में रख लें और वो अपने जानवरों को थोड़ा थोड़ा करके खिलाएं। तीन आपके जानवर हैं, आपका ज़्यादा होगा भी नहीं, आप एक दो मन भी काट के उसको सुखा लें, आपका कितने दिन निकल जाएंगे। तो इस तरीके के साथ आप ये एक तो वो चारा आपका महफूज हो जाएगा, ज़्यादा देर तक आपका चलेगा, खुश्क चारा पड़ा हुआ ख़राब नहीं होता। और दूसरा आप महसूस करेंगे कि जब आप ये इस तरह खुश्क डालेंगे तो आपके जानवरों की, आप देखें कि दिनों में आपके जानवरों को आपको फ़र्क महसूस होगा। तो ये आप शटाले को खुश्क करके डालें, एक नंबर। दूसरी नंबर, आपके पास गंदम घर की है तो इससे तो और अच्छी बात कोई नहीं है ना, आपके पास फ्री की गंदम है एक किस्म की, फ्री की तो नहीं होती लेकिन चलें फिर भी जो बाज़ार से हम जैसे लोग जो ख़रीदते हैं हमें महंगी पड़ती है। तो आप अपनी गंदम लें, उसके अंदर ये मैं आपको एक फार्मूला बता देता हूँ, थोड़ी सी चीज़ें हैं, ज़्यादा नहीं है, वो आप बाज़ार से ले आएँ, ये आम मिल जाती है। उसके अंदर सौंफ डालें थोड़ी सी, एक पैकेट सौंफ का, ये दस पंद्रह बीस रुपए का सौंफ का पैकेट मिल जाता है, वो डालें। एक ये नमक का पैकेट आ जाता है बाईस तेईस रुपये का, तीस रुपये का नमक का, पैंतीस रुपये का, आयोडीन मिला नमक ले नेशनल का, वो डालें। हल्दी का एक पैकेट पैंतीस चालीस रुपये का मिल जाएगा, वो डालें।
ये थोड़ी थोड़ी चीज़ें आप डाल के वो एक बैलेंस वंडा बन जाता है, वो आप बनाएं और वो डालें। आपका वंडे के ऊपर जो या बाज़ार से लेके आएंगे ना, आपके हज़ार से बारह सौ रुपया लगेगा सौ किलो के वंडे का, ठीक है। ये आप वो डालें चीज़ें, ये मिनरल्स वगैरह विटामिन्स के डाल के, उसके बाद खल और चोकर, ये बड़ा आइटम है, ये आएगा आपका बारह सौ तेरह सौ रुपये का जो है वो चोकर का, और बाईस सौ तेईस सौ रुपये की आपकी खल की बोरी आएगी। ये आप डाल के ये सारा कुछ मिक्स करके तो ये आप एक आपका एक वंडा बन जाएगा। ये वंडा आपने इस्तेमाल करवाना है आधा किलो एक बकरी को, एक पाव सुबह और एक पाव शाम में, सारे दिन में आपने एक किलो ये वंडा देना, आधा किलो एक वंडा देना है। जब आपकी बकरी हमला हो गई, चौथे महीने में चली गई, तब आपने ये वंडे की मिकदार बढ़ा देनी है। आम दिनों में आपने आधा किलो देना है, एक पाव सुबह एक पाव शाम में। और जब आपकी बकरी हमला हो जाए, चौथे महीने में चली जाए, या दूध वाली बकरी है जिसने बच्चे दिए हुए हैं उसको भी दो महीने तक, जब तक वो दूध ज़्यादा देती है, बच्चे उसके छोटे होते हैं, उस वक्त तक ये वंडा हम आधा किलो से ले से बढ़ा देते हैं, एक किलो कर देते हैं। आधा किलो वंडा सुबह देते हैं, आधा किलो वंडा शाम में देते हैं। ये आप तरतीब करें। जब आप ये वंडा शुरू करेंगे, एक आध दिन इस्तेमाल करें, उसके बाद साथ ही आप अपने जानवरों की डिवर्मिंग कर दें, उनको पेट के कीड़ों की दवाई पिलाएं और उनको टीका भी लगाएं। जो ये बालों के ऊपर जुए चिचड़ लगते हैं, इसके लिए भी टीका लगाते हैं। ये दो तरह से डिवर्मिंग होती है, एक पेट के कीड़ों की डिवर्मिंग होती है, एक जानवर के खाल के ऊपर जो कीड़े होते हैं उसकी डिवर्मिंग होती है। ये दोनों डिवर्मिंग करें, लेकिन ये बाद में करनी है आपने। खुराक पहले आप खुश्क इस्तेमाल करवाएं उनको, थोड़ी सी उनकी जान बहाल करें, फिर उसके बाद उनकी डिवर्मिंग करें और उसके बाद उनका वंडा अच्छा उनको दें खाने के लिए। तो ये बेहतरीन इसके बाद आपको रिज़ल्ट मिलेंगे।